दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं home credit se loan kaise apply किया जाता है। दोस्तों, अगर आपको भी इंस्टेंट loan चाहिए, आपको इंस्टेंट loan apply करना है और loan अमाउंट को अपने बैंक में ट्रांसफ़र करना है, तो मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा home credit app से कैसे loan apply किया जाता है और उस पैसे को हम अपने बैंक में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दोस्तों, Home credit एक ऐसा personal loan app है जिसमें आपको इंस्टेंट पाँच लाख रुपए तक का personal loan दिया जाता है। आप तुरंत इस ऐप से loan apply करके loan के पैसे को अपने बैंक में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इस वीडियो में चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि कैसे आपको home credit se loan apply करना है और loan अमाउंट को अपने बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करना है। तो वीडियो को कंप्लीट देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप गूगल प्ले स्टोर में आके Home credit app को इंस्टॉल कर लेंगे या फिर home credit loan app का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। उस लिंक पे क्लिक करके भी आप home credit loan app को इंस्टॉल कर सकते हैं। अब इंस्टॉल करने के बाद आप ओपन करेंगे। चलिए, मेरा पहले से इंस्टॉल है, मैं ओपन कर लेता हूँ। अब जैसे आप Home credit app को इंस्टॉल करके ओपन करते हैं तो देख सकते हैं आपके सामने इस प्रकार इंटरफेस आएगा। सबसे पहले आपको इस ऐप में अकाउंट क्रिएट करना है। पहले आपको फर्स्ट नेम इंटर करने का ऑप्शन मिलेगा, आप अपना फर्स्ट नेम इंटर करेंगे। Then इसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर इंटर करेंगे। अब दोस्तों, फर्स्ट नेम और मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आपको सेंड ओटीपी का ऑप्शन दिख रहा है, आप सेंड ओटीपी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करते हैं, आपके दिए हुए मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी आप डालेंगे। अब ओटीपी इंटर करके आप वेरीफाई ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ओटीपी इंटर करके वेरीफाई ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको सेट पिन का ऑप्शन दिख रहा है। आपको सेट पिन पे क्लिक करना है और आपको एक फोर डिजिट का लॉगिन पिन सेट कर लेना है, ताकि जब भी आप नेक्स्ट टाइम भीम ऐप में लॉगिन होंगे तो आपको इस पिन की ज़रूरत होगी। एक बार पिन को एंटर करने के बाद आप दोबारा पिन को कंफर्म करेंगे। अब पिन को कंफर्म करने के बाद आपको सेट पिन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही सेट पिन पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं Home credit ऐप को आपको कुछ परमिशन अलाउ करने होंगे अपने डिवाइस का, जैसे कि फ़ोन स्टेट, एसएमएस, लोकेशन, इसको आप रीड कर लेंगे। इसके बाद आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब एक एक करके अलाउ करते जाएंगे। अब आप सक्सेसफुली Home credit app में लॉगिन हो जाएंगे। देख सकते हैं मैं Home credit ऐप में लॉगिन हो चुका हूं। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे बताया गया है five lakh personal loan, congratulation you are eligible for a personal loan offer. तो यहाँ पे देख सकते हैं बताया गया है पाँच लाख रुपए तक का personal loan आप Home credit ऐप से ले सकते हैं। तो सिंपल आपको यहाँ पे loan apply करने के लिए आपको अप्लाई नाउ का ऑप्शन दिख रहा है, आप अप्लाई now option पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप अप्लाई now option पे क्लिक करते हैं, आपके मोबाइल में जितने भी जीमेल लॉगिन रहेगा सारा जीमेल का लिस्ट आ जाएगा। आप अपना एक जीमेल सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपका जीमेल लॉगिन नहीं रहेगा तो आप अपना जीमेल आईडी डालेंगे। तो चलिए मेरा जीमेल पहले से लॉगिन में जीमेल सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब जैसे जीमेल को सिलेक्ट कर लेते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे आप आपको लैंग्वेज चूज़ करना है कि आप किस लैंग्वेज में इसे आपको चलाना चाहते हैं। आपको कंटिन्यू इंग्लिश और हिंदी में शुरू करने का ऑप्शन दिख रहा है। तो चलिए हम यहाँ पे कंटिन्यू इन इंग्लिश पे क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे बताया गया है loan in five minute online approval. तो पाँच मिनट में आपको loan मिलेगा, वो भी ऑनलाइन अप्रूवल, आपको कहीं भी नहीं जाना होगा, घर बैठे अपने मोबाइल से आप इस loan को ले पाएंगे। तो आपको सिंपल loan apply करने के लिए स्टार्ट loan एप्लीकेशन का ऑप्शन दिख रहा है, आप स्टार्ट loan एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे।
अब जैसे आप स्टार्ट loan एप्लीकेशन पे क्लिक करते हैं, अब आपको loan पर्पस को सिलेक्ट करना है कि आपको loan क्यों चाहिए। तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है सिलेक्ट loan पर्पस, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। अब आप अपना loan पर्पस को सिलेक्ट कर लेंगे। बहुत सारे यहाँ पे पर्पस दिया हुआ है, मैं यहाँ पे एजुकेशन पर्पस को सिलेक्ट कर लेता हूँ। आप अपने हिसाब से अपना पर्पस को सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए हम एजुकेशन पर्पस सेलेक्ट किए कर लिए हैं। इसके बाद आपको सिलेक्ट ऑक्यूपेशन का ऑप्शन मिल रहा है, तो आप ऑक्यूपेशन टाइप चूज़ करेंगे कि आप क्या करते हैं। तो देख सकते हैं ऑक्यूपेशन टाइप में बहुत सारा यहाँ पे ऑप्शन मिलता है, जैसे कि सैलरीड का, सेल्फ एम्प्लॉयड का, स्टूडेंट का, सैलरीड गवर्नमेंट का, house maker, unemployed, retired man, retired non pension. तो बहुत सारे यहाँ पे कैटेगरी है, तो आप अपना ऑक्यूपेशन टाइप चूज़ करेंगे। चलिए हम यहाँ पे सैलरीड गवर्नमेंट को चूज़ कर लेते हैं। अब इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है मंथली हाउस होल्ड इनकम। तो यहाँ पे आप कितना एक मंथ में आपको कितना सैलरी मिलता है या फिर आप एक मंथ में कितना इनकम कर लेते हैं, वो इनकम आप यहाँ पे डाल दें। जैसे कि यहाँ पे आपको पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये ये ऑलरेडी फिल रहेगा। अगर आपका इससे ज़्यादा इनकम है तो आप ज़्यादा डाल देंगे। देन कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं अब आपको अपना सेल्फी और पैन कार्ड अपलोड करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको सेल्फी का ऑप्शन मिल रहा है और पैन कार्ड का ऑप्शन मिल रहा है। तो सिंपल आप सेल्फी अपलोड करने के लिए प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे, कैमरा का परमिशन आप अलाउ करेंगे तो आपका जो फ्रंट कैमरा होगा वो इस प्रकार यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। आप अपना सेल्फी को खींचेंगे, अपलोड कर देंगे, कुछ सेकंड वेट करेंगे। अब जैसे आप सेल्फी अपलोड कर देते हैं, अब आपको पैन कार्ड को भी अपलोड करना है। तो पैन कार्ड अपलोड करने के लिए सिंपल प्लस आइकन पे क्लिक कीजिए, बैक कैमरा होगा वो स्टार्ट हो जाएगा। आप अपना पैन कार्ड का फोटो खींचेंगे, कुछ सेकंड वेट करेंगे। आप देख सकते हैं आपको यूज this photo पे क्लिक करके पैन। अब जैसे आप अपना सेल्फी और पैन कार्ड अपलोड कर देते हैं तो आपके सामने एक फॉर्म आ जाता है जिसमें आपको अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल करने होंगे। जैसे कि आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है full name as per PAN, तो आपके पैन कार्ड में जो भी नाम है वो फुल नेम आप यहाँ पे डालेंगे। देन इसके बाद आपको पैन नंबर एंटर करना है। देन इसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, जो डेट ऑफ बर्थ आपके पैन कार्ड में दिया हुआ है। इसके बाद आपको अपना फादर नेम एंटर करना है, जो फादर नेम आपके पैन कार्ड में दिया हुआ है सेम स्पेलिंग के साथ आप डालेंगे। देन इसके बाद आप अपना मदर नेम डालेंगे। इसके बाद यहाँ पे अल्टरनेट मोबाइल नंबर मांगा गया है, तो आप कोई भी अपना एक दूसरा मोबाइल नंबर डाल दें। इसके बाद आपको जेंडर को चूज़ करना है, मेल फीमेल आप अपने हिसाब से जेंडर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करेंगे कि आप सिंगल है या फिर आपका शादी हो चुका है। शादी हो चुका है तो मैरिड, शादी नहीं हुआ है तो सिंगल। इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है select preferred language for calling. तो अगर आपको Home credit की ओर से कॉल आता है, Home credit के जो एजेंट वो अगर आपको कॉल करता है तो आप उसके साथ किस लैंग्वेज में बात करना चाहते हैं वो लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा यहाँ पे लैंग्वेज का ऑप्शन है। अगर आप हिंदी में बात करना चाहते हैं तो हिंदी लैंग्वेज को चूज़ कर लेंगे। देन इसके बाद कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
अब जैसे आप कंटिन्यू करते हैं, अब आप नेक्स्ट स्टेप में आ जाएंगे। तो देख सकते हैं इस स्टेप में अब आपको केवाईसी कंप्लीट करना है। तो केवाईसी आप बहुत ही आसानी से ऑनलाइन कंप्लीट कर सकते हैं। तो केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आप ऑनलाइन केवाईसी को सिलेक्ट करेंगे। अब दोस्तों जैसे आप ऑनलाइन केवाईसी को सिलेक्ट कर लेते हैं तो ये डायरेक्ट आपको डिजी लॉकर के पेज पे लेके आएगा, जहाँ पे आपको अपना आधार को वेरीफाई करना होगा। तो यहाँ पे आपको ऑथेंटिकेट आधार का ऑप्शन दिख रहा है, आप ऑथेंटिकेट आधार ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे आप ऑथेंटिकेट आधार पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं आपको अपना आधार नंबर यहाँ पे एंटर करना है। Then इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप आधार नंबर डाल के नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर सिक्स डिजिट ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी आप यहाँ पे डालेंगे, देन आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप आधार ओटीपी डाल के कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो ये आपका डिटेल आपके आधार कार्ड से फैच कर लेगा। जैसे कि आपका फोटो आ जाएगा, आपका फुल नेम आपका आ जाएगा, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, आपका एड्रेस यहाँ पे शो हो जाएगा। ये आपके आधार कार्ड से ही उसको डिटेक्ट कर लेगा। अब इसके बाद आपको यहाँ पे कुछ डिटेल फिर से फिल करने हैं, जैसे कि लोकेलिटी आप यहाँ पे डालेंगे, यानी आपका एड्रेस। अगर आप गाँव में रहते हैं तो गाँव का एड्रेस देंगे, अगर आप शहर में रहते हैं तो शहर का एड्रेस देंगे। देन इसके बाद आपको यहाँ पे लैंडमार्क देना है, अपना एरिया का लैंडमार्क आप दे देंगे। इसके बाद यहाँ पे फ्लोर नंबर पूछा गया है तो फ्लोर नंबर यह ऑप्शनल है, आप चाहे तो फ्लोर नंबर दे दे, नहीं तो इसे छोड़ दे। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आपके डॉक्यूमेंट को वेरीफाई किया जा रहा है, आपका क्रेडिट हिस्ट्री चेक किया जा रहा है और जो भी आपको अप्रूव loan मिलेगा, जितना भी आपको loan अमाउंट मिलेगा वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको दो मिनट वेट करना है। देख सकते हैं यहाँ पे बताया गया है we are preparing the best offer for you. तो आपको जितना भी loan मिलेगा आपके डॉक्यूमेंट के हिसाब से वो आपको देखने को मिल जाएगा। दो मिनट आपको वेट करने हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों सक्सेसफुली मेरा loan अप्रूव हो चुका है और मुझे यहाँ पे दो लाख रुपए का loan अप्रूव लिमिट मिला है। मैं home credit app से दो लाख रुपए का loan ले सकता हूँ, देख सकते हैं। तो ये जो loan अमाउंट मिलता है ये आपके क्रेडिट स्कोर के हिसाब से आपको मिलता है। अगर आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा रहता है, हाई रहता है तो आपको ज़्यादा अमाउंट देखने को मिलता है। अगर आपका क्रेडिट स्कोर डाउन होता है तो आपको यहाँ पे कम अमाउंट मिलता है। तो यहाँ से मैं पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपये तक का loan ले सकता हूँ। अब यहाँ पे आपको टर्म को सिलेक्ट करना है कि आप कितने महीनों के लिए इस loan को लेना चाहते हैं। जैसा कि यहाँ पे दो लाख रुपए का अगर मैं loan लेता हूँ और मैं छत्तीस महीनों के लिए अगर ले लेता हूँ तो यहाँ पे आपको ईएमआई भी देखने को मिल जाएगा। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, मैं अगर दो लाख रुपए का loan लेता हूँ छत्तीस महीनों के लिए तो मुझे सात हज़ार आठ सौ सैंतालीस रुपये पर मंथ ई एम आई पे करने होंगे। तो आप अपना टर्म को सिलेक्ट कर लेंगे कि आप कितने महीनों के लिए loan को लेना चाहते हैं। यहाँ पे आपको ईएमआई उसी हिसाब से देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों आप home credit app से लाइफ इंश्योरेंस भी ले सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे लाइफ इंश्योरेंस लेने के लिए आपको नौ सौ रुपये पे करने होंगे। तो अगर आप लाइफ इंश्योरेंस कराना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको चेकबॉक्स दिख रहा है, इस पर टिक मार्क लगाएंगे तो आपका लाइफ इंश्योरेंस भी अप्लाई हो जाएगा और आपके loan अमाउंट से नौ सौ रुपये कट लिए जाएंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ पे लाइफ इंश्योरेंस नहीं लूँगा, मुझे लाइफ इंश्योरेंस नहीं चाहिए। अब चलिए हम देखते हैं कि कैसे हम loan अमाउंट को अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको फिर से यहाँ पे टर्म और कंडीशन का चेकबॉक्स दिख रहा है, जनरल टर्म और कंडीशन, इसको आप रीड कर लेंगे। देन आपको चेकबॉक्स दिख रहा है, चेकबॉक्स पे आप टिक मार्क लगाएंगे। इसके बाद आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
अब आपको अपना बैंक अकाउंट डिटेल्स देना है, जिस बैंक अकाउंट में आप loan के पैसे को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना नाम इंटर करना है, देख सकते हैं अकाउंट होल्डर नेम। इसके बाद आपको अपना अकाउंट नंबर डाल देना है। इसके बाद आप अपना अकाउंट टाइप चूज करेंगे। देन इसके बाद आप अपना बैंक का आईएफएससी कोड डालेंगे। इसके बाद आप कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों बैंक अकाउंट डिटेल्स दे देने के बाद अब आपको यहाँ पे देख सकते हैं आप फिर से नए स्टेप में आ जाएंगे। तो इस स्टेप में आपको डाउनलोड आधार पीडीएफ का ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको डाउनलोड आधार पीडीएफ पे क्लिक करना है। यहाँ से आपका आधार डाउनलोड भी हो जाएगा, साथ ही आपका आधार अपलोड भी हो जाएगा। आपको आधार को अपलोड करना है तो आप यहाँ पे डिजिटल तरीके से आधार को अपलोड कर सकते हैं। तो डाउनलोड आधार पीडीएफ पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप डाउनलोड आधार पीडीएफ पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं सक्सेसफुली आपका आधार डाउनलोड हो जाएगा। अब आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपका आधार अपलोड भी हो जाएगा। अब जैसे आपका आधार अपलोड हो जाता है तो देख सकते हैं यहाँ पे आपका तीन स्टेप कंप्लीट हो जाता है। और यहाँ पे देख सकते हैं कंग्रेचुलेसन मुझे बताया गया है you are just one step away. तो देख सकते हैं मेरा तीन स्टेप कंप्लीट हो चुका है और अब सिर्फ एक ही स्टेप बाकी है। तो यहाँ पे आपको अपना loan का कॉन्ट्रैक्ट नंबर देखने को मिल जाएगा, जो आप loan अमाउंट ले रहे हैं वो loan अमाउंट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से मुझे पच्चीस हज़ार रुपये से दो लाख रुपये का loan ऑफर किया गया था, तो मैंने यहाँ पे एक लाख का अमाउंट डाला है, मुझे एक लाख रुपये का ही loan चाहिए। तो इसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू ऑप्शन दिख रहा है, कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके सामने loan एग्रीमेंट पेपर आ जाता है, जहां पे आपकी कंप्लीट डिटेल रहेगी। तो आप इसको अच्छे से रीड कर लेंगे। यहाँ पे जो भी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दिया गया है उसको आप सही से रीड कर ले। तो अगर आपका सब कुछ सही है, आप loan को लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे एग्री ऑप्शन दिख रहा है, एग्री ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब जैसे आप loan एग्रीमेंट को एग्री कर देते हैं तो देख सकते हैं आपका loan एप्लीकेशन सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है your loan application has been completed. आपको loan का कॉन्ट्रैक्ट नंबर भी देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है सेट ऑफ डायरेक्ट डेबिट का, जिसमें आपको अपने अकाउंट में डायरेक्ट डेबिट सेटअप करना है। तो ये डायरेक्ट डेबिट क्या होता है, तो अगर आप डायरेक्ट डेबिट अपने बैंक अकाउंट में सेट कर लेते हैं तो आपकी loan की जो भी मंथली ईएमआई होगी वो आपके अकाउंट से पर मंथ कट होते जाएंगे। तो आपको यहाँ पे डायरेक्ट डेबिट सेट करना ही होगा। तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है सेट ऑफ डायरेक्ट डेबिट, इस पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे आप सेट ऑफ डायरेक्ट डेबिट पे क्लिक करते हैं तो आपका यहाँ पे कंप्लीट डिटेल आ जाएगा, जैसे कि loan टाइप आ जाएगा, loan का कॉन्ट्रैक्ट नंबर, मंथली इंस्टॉलमेंट आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे सारा कुछ आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद आपको कंफर्म ऑप्शन दिख रहा है, कंफर्म ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप कंफर्म ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं डायरेक्ट डेबिट सेट करने के लिए आपको अपना बैंक अकाउंट को वेरीफाई करना होगा। तो बैंक अकाउंट वेरीफाई करने के लिए आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, एक नेट बैंकिंग का और एक डेबिट कार्ड का। आप डेबिट कार्ड से भी डायरेक्ट डेबिट सेट कर सकते हैं, साथ ही नेट बैंकिंग से भी डायरेक्ट डेबिट सेट कर सकते हैं। तो अगर आपका नेट बैंकिंग क्रिएट है तो मैं यहाँ पे आपको सजेस्ट करूँगा कि आप नेट बैंकिंग से ही अपने बैंक अकाउंट को डायरेक्ट डेबिट सेट करें, क्योंकि नेट बैंकिंग से बहुत ही आसानी से डायरेक्ट डेबिट सेट हो जाता है।
तो चलिए हम यहाँ पे नेट बैंकिंग को सिलेक्ट कर लिए हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे टर्म और कंडीशन का चेकबॉक्स दिख रहा है, इस पर आपको टिक मार्क लगा देना है। देन इसके बाद आपको कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट करके कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपको अपने नेट बैंकिंग का यूज़र आईडी पासवर्ड डाल के अपने बैंक अकाउंट को वैलिडेट कर लेना है, यानी ऑटो डेबिट आपको सेट कर लेना है। तो चलिए मैं अपना ऑटो डेबिट सेट कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं मेरा सक्सेसफुली डायरेक्ट डेबिट सेट हो चुका है। अब आपको गो टू होम ऑप्शन दिख रहा है, गो टू होम ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप गो टू होम पे ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं आप डायरेक्ट Home credit app के डैशबोर्ड पे आ जाएंगे, जहाँ पे आप देख सकते हैं एक लाख रुपये का loan मैंने यहाँ पे अप्लाई किया था और यहाँ पे अप्रूव्ड personal loan अमाउंट, मेरा loan अमाउंट अप्रूव हो चुका है। अब दोस्तों आपका loan एप्लीकेशन सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। अब आपको यहाँ पे कुछ घंटे वेट करने हैं, कुछ घंटे के अंदर आपका loan अमाउंट आपके बैंक में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों ये है Home credit app, जहां से आप personal loan apply कर सकते हैं। मैंने आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस दिखा दी है। आशा करता हूं आपको जानकारी अच्छी लगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन है वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और वीडियो को आगे शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।